प्रभु एसमसी का महिमा में नाम की स्थुति होवें इन कन्वेंशन के दिनों में परमेशर अमारे बीच में कार्या कर रहा इसलिए परमेशर को धन्यवाद देता हूँ इस सनिवार की दिन की सबा में आयवे आप सबी को एसमसी के नाम से में बदाई देता हूँ देवनोडे करुबई नम्मयल इरंगी कोंड इरुकिंद अरमयान कन्वेंशन नाटकल इन कन्वेंशन के दिनों में परमेशर का अनुगर भैतरीन रीती से हम पर उत्तर रहा है और इन अनुगरे को पुरी तरसे आप अपनाने के लिए परमेशर आपको सायता करें मसी में प्रियों पिछले दिनों में अमने जो परमेशर के वच्चन को मनन कर रहेते और ये शब्द किसकी वानी है इसके आधार पर अम परमेशर के वच्चन की मनन करते आ रहे हैं और ये जो वानी हमारे बड़े बाई एस मसी की वानी थी जिसने अमें अपने बाई के रिस्ता में जुडा कर अमें जल्दी अपने संग ले जाने हैं तो आ रहा है और इसले अम उसके सप्रकार के महिमा और उसके हक का हकदार बनते हैं और ये जो वानीती अमरे उद्दार करता की वानी है और आज वर्तमान में अमारे आत्मा में एक बहुत बड़ी उद्दार की कारिय को करते आ रहा है जी हाँ वो जल्दी आकर अमारे देह में अमें चुटकारा देने पर है और अमारे दुल्हा की अवाजी ती जो देख में जल्दी आ रहा हु मात्र नहीं देख मैं सीग्र आने वाला हूँ ये शब्द नैदिस का शब्द भी है और इस दर्ती में होने के दोरान भी किसी के जीवन में सामना करते वे नैए चुकाता है इसले अम अदालत की सह बागि ना होवे बल्की प्रवु एस मसी के आगमन के हग्दार बने आज के दोपर की समय पर प्रकार केता है देख मैं सीग्र आने वाला हूँ आवर हर रेके कामों के अनुसार बदला देने के ले प्रतिफल मेरे पास है अज के दोपर के दिन में आम इस वचन को इस प्रकार मनन करेंगे की एक स्वामी का शब्द है मत्य रचिस सुसमाचार उन्नीस वचन के पच्चीस वच्चन पर द्यान दीजिए पच्चीस का उन्नीस वेखकालम आन पोदु अंद उल्यकारर उड़िये यजमान तिरंबी वांदु आवरह लिड़तिल कानक्क केटान यहां पर अम परमेशर को लेखा मांगने वाले एक स्वामी के तौर देखते हैं और जिसने कहा कि देख मैं सीगर आने वाला हूँ वे अमारे जीवन के प्रती और अमारे जीवन के दोरान सोपी हुई चीजों के प्रती अमसे लेखा मांगने के लिए आने वाले एक स्वामी के तौर से हैं हमारा परमेशर अमे बहुत सी बलाई प्रधान करते हैं और दान सुविदाएं अमे देते हैं सुक चंगाई बल आरोग्ये देता है अरिवु ञान अम विवेक अमे देता है और बहुत सारे तमाम पद्धुन्नतिया में प्रदान करता है और दन, पैसे, साधन अमें प्रदान करता है जी हाँ, परिवार दिया है और नौकरी की सुविदा दिये है आपके मांग को दिया और आपने जो कुछ ने मांगा उने भी दिया है आपके प्रार्तना और आपके बिंती से बढ़कर आपको प्रदान किया है। यह जो स्वामी जो सब कुछ दिया। लेकिन दी हुई चीजों की तुमने कैसे रखवाली की। उनके साथ तुमने किस प्रकार की जीवन वेतित की। इनके प्रती इसाप मांगने आ रहा है। हिस्से में बाड कर मनन करेंगे। और येश के कहा हुआ दृस्टांद को मैं सामने लाना चाता हूँ। पहला मतेरचि सुसमाचार इकी स्वात्याय की चाली स्वावचन। त्राच्च तोटतिन येजमान वरंबोदु अंद तोटकारराई येन्न चैवान एंड़ केट्टार। यहां पर तेती सो अचन से लेकर चावाली से वचन ते परमेशर ने एक बहतर इन दृस्टांद बताई है। कि एक गर का स्वामी का एक दाकलता की बारी तीं। उसने ठेखा लेने वालों के हाथों में सौप कर दूरस्तान में चला गया। और जब फल्दाई की समय आई। तब उसने अपने हिसे को टेकेदार से लेने है तो अपने सेवक को बेजा। आनाल इंद तोटकाररगल एजमान के कोड़ुक वेंडिया पंगै कोड़ुक मनदिल्लाद वर्गलाई अंद उल्यकाररई अड्डित्त कल्लर इंदु कोलैच सेथारिले। लेकिन ठेकेदार ने स्वामी जी का हिस्सा उन्हें देना नहीं चातिते इसले स्वामी का बेजा हुआ वेक्तिको मारपिटाई करके लवटा दियें। अगवे वीट जमान इन्नुम अनेग उल्यकाररगलाई अनुपिनान। इसले अब गर के स्वामी और बहुत सरे नौकरों को बेजा। लेकिन ठेकेदार उन्हें उन्हें भी मारपिटाई की और उन्हें पत्राओ करके उन्हें हत्या में करा दियें। तब स्वामी जी ने ये सोचकर अपना खुद का बेटे को बेजा। ताकि वह समझाए कि ये मेरा बेटा आया है और मेरे हिस्सकों मुझे दे दें। लेकिन ठेकेदारों ने क्या सोचा? इन्होंने मालिक ने अपने बेटे को बेजा है और ये ही है इन सारे चीजों का हगदर। अगर हम इन्हें मार देते तो ये सारी चीजें हमारी बन जाएं। अब गर का स्वामी उस ठेकेदार के साथ क्या करेगा? अब वर्तमान की इस वेक्ति को हटा कर दूसरे वेक्ति के पास अपने जमिन को ठेके में दे देगा? और ये दिर्ष्टांद वास्थों में इस संसार में मानो जात्ति की चुटकार के प्रती बाम्मे बतलाती है की परमेशर ने इस जगत में मानो का बनाया? और प्रभु चाहा की वह उसके इच्चा के अनसार जीवन वेत्तित करें परमेशर की इच्चा से दूर वोकर पाप में गिर गया इसले फिर से उस मानो की छुटाआने के ले बोस सरे बोश्यकत्ता कैलाने वाले सेवकों को बेच कर उनसे बाते किया अनाल तिर्क दर्शीगलै अलाम इंद मक्कल कोलै सेधार रहे परमेशर के अनसे बोश्यकत्ता की आखवे यन कुमारने अनुपिनाल अवर के केल पड़िवार के लेंड चुल्ली तमद कुमारना आगिये एस कृस्तुवये इंद वलगत्त का अनुपिना इसले ये सोचकर अपना पुत्र एसुमसिको इस जगत पर बेजो ताकी ये मेरा पुत्र होनी के कारण लोग इसकी मानेंगे अनाल इंद मनीदर्गलो अंद कुमारना आगिये आंडवर एस कृस्तुवये इसलुवयला रहेंदु कोंड़ पोट्टा रहें अनरे के अबरहाम इन संतदी देवनाल तरिंदु गोलप पटद उस दिन अबरहाम की संतवान परमेशर के ओर से चुनी हुई संतान थी और उस संतान की मार्ग दर्शन करने वाले सास्त्रियों विवस्ता पकोने और परमेशर नाम के जो गर का स्वामी है उसके पुत्र एस समसी को भी मर डाले इसले परमेशर ने उस वाटिका को उनके आत्मे से चीन कर पराई जाती की हवाले में कर दिया आजे आम इस बगिछे में रहने वाले सभी पराई है आज हम जितने भी परमेशर के सेवक यहां पर उपस्ती ते हम इसके लिए जरस अभी काबिल नहीं ते हैं क्योंकि हम में से कोई भी आरोन के वन्शाली में से नहीं आए परन्तो उन्होंने परमेशर के उस बारी में विश्वास योगया नहीं रहने के कारण उनके हवाले में जो बारीती अब वो अमारे हवाले में किया गया आज इनमे से मैं ये बतलाना च्छा रहा हूं बलन कोड़ु पुक्क वेंडिया वरगलीन उन्माई की फल्वंतों की इमान दारी और माली के स्वामी किसकी लेखा मांगने आयेगा की तेरे हाथ में में एक बारी सौपीती और जिसके जरिये तेरा और मेरा एक वाच्चा बनी और फलाना फलना चीजों को तु मेरे लिए ठेके में देना है लेकिन अब तु मेरा हिस्सा मुझे देने में तुने विश्वास योगी ने रहा इसलिए तुझ पर दंड की आया आग्या आई आज यहां पर अम अपने आपको सोच करके मनन करेंगे और परमेशर ने अमारे हातों में क्या क्या दिया है और उनमें से परमेशर को क्या क्या हिस्सा अमें देना है हम अवर वीटा जमा और वह गर के स्वामी है अधिल उनमया घेर करो मा यह लेखा देखने को आ रहा है आज यह परमेशर अमरे हाथों में बहुत सी बातों को दिया है इनमें से कौन सी बाग है जिसे परमेशर को देना है उन चीजों को अम अपने लिए ना रखें पहला नंडी सुल्ल दल एन्बदू नंडी सिलत्त दल देवन को सैय वेंड़ों अँ धन्यवाद परमेशर को किया जाएं नम पेट्ट्र ननमयगल को अमने जितनी भी बलाई हासिल की है उनके लिए अम परमेशर के लिए क्या हिस्सा देना है धन्यवाद और स्तुती क्या अम इचीज को करते है अमने कहीं सारी बलाई हमें प्राप्त हुई लेकिन परमेशर चाहता है कि उनके कारणम परमेशर को स्तूती करें क्योंकि स्तूती की बली चड़ाने वाला मानो परमेशर की महिमा करता है इसले अमारे दिल ये शान होना है और स्तूती चड़ाना है पत्तु बेर येशु सुगमाकिना दस जनको प्रभी येशु ने चंगाई किया उन मेंसे मात्र एक वेक्ती लौट कराया और दन्यवाद दिया अपड़ुद येशु आवनाई पार्थ केटा तप्रभी येशु ने उसे पूचा मत्र वनबद बेर येंगे किस अपेक्षा मैं पूचा कि दन्यवाद देने नहीं आया पत्तु बेर येशुगमाकिने ने दस जनको मैंने चंगाई किया मात्र एक वेक्ती दन्यवाद देने आया है बाकी नव कहा है और यही चीज आज पर मेसर हमसे भी अपेक्षा करता है तुझे दिया हुआ परिवार नाम के बारी के लिए तेरे नौकरिस्त सुविदा नाम के उस बारी के लिए तेरे कलिसिया नाम के वाठीका के लिए आप कितने दन्यवाद चड़ाते हो पर मेसर अपेक्षा करता है तु दन्यवाद देने को क्यों नहीं आया तू मुझे धन्यवत क्यों नहीं दिया अम जो इनसान है मानो जाती के लिए बूल चुके एका आमचीज बन गई और इसमें तमाशा की बात है कि परमेशर ने जो किया उसे अम बूल जाते बलकि आगे की बात याद में होंगी जो आगे आमें क्या चाहिए और यही है अमारी बड़ी समस्या प्रार्तना के लिए जब बैटते तुरंद एक किराना दुकान के समान एक सूचना पत्र तयार कर लेते यह प्रभू मेरा यह बिमारी है मुझे चंगाई दे पुल्ले की फीस कट्ट पणम दरवे यह प्रभू मेरे बच्चों का फीस बरने के लिए पैसे दे मेरा पती का यहां पर समस्या है आप उसे मुक्ती दीजिए अमारे कलीसिया में पंका बराबर ने चलती आप चलाईए ऐसे कई सारे प्रार्तना की सूचना आना वांगन दुको और नंडी वरा लेकिन जो अमने पाया है उसके ले एक भी धन्यवाद ने निकलता प्रत्तम स्तुती किये जाए उसके बाद अमारे बिंतियों को लाना है पर मेशर के जनो आप इन आदत में सीख लीजिए प्रभु के चर्णों में जाकर बैटते ही तुरंद प्रभु ये दीजिए वो दीजिए मत मांगो मानलीजे अगर आप किसी इंसान से कुछ लेने जाते हैं जाते ही अम ये नहीं पुछेंगे बाई साब आप देंगे या नहीं देंगे अम पुछेंगे क्या आप टीक्टाक हो क्या आपके बच्चे कैसे अन्नेक मट्ट विजारी पी इन्नूं बलमा रुको उस दिन कास करके जादा पुस्ताच करेंगे और सब कुछ पूछने के बाद आखरी में अम अमारी बात पर मुद्धे में आएंगे लेकिन परंतु परमेशर के पास गया तुरंद प्रार्थना आज प्रियों नंडी सोल्ल नाम तेरिंदु कोल्ल वेंड़ दन्यवाद देने के लिए अम सीखना है और बोसी दन्यवाद छडाना है अलेलूया अमें एक पासवान जीते अब वे परमेशर में गुजर गे उनके प्रार्थना में पूरा का पूरा स्तुती स्तुती ही होता है और कोई शब्द ने आता था वो अनपड़ते अपने जीवन को पीने के कारण बरभात किये हुए थे उसके बाद एशु ने उनसे मुलाकत कि तब सीधे गुटने में हो करके प्रार्थना करने को सीख लिया और मरने तक इस अन्नभव को उन्होंने नहीं छोड़ा स्तुती, स्तुती, स्तुती और बाइबल को अपने हाथों में खुला रखते हुए स्तुती करते रहते हैं परमेशर ने उन्हें सिखलाया उसके बाद उन्होंने बहुत बड़ी कलिस्या चलाएं देखिए आख्री में दो पॉइंट या तीन पॉइंट बताते थे उसके पहले सब स्तुती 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 करने से परमेशर प्रसन अब दन्यवाद करने परमेशर अपेक्षा करता है देखिए यह क्या ही आसानी बात है देखे जो अमने पाया उसके लिए स्थुती बोलना तोड़ी कटीने इन बातों को अम बलिबान्ती करना है मैं आपसे कहता हूँ सबेरे जागते ही स्थुती कीजिये क्योंकि बहुत सरे ऐस प्रकारे जो नींद मारने गए लेकेन जागे नहीं परन्तु परमेशर ने अमें एक नया दिन दिया और स्वस्थोकर उटने मदद किया इसके लिए क्या धन्यवाद नहीं देना है मात्र नहीं रात को सोने से पहले उस दिन सुभ़ से लेकर रातक परमेशर ने जितनी भी बलाई किया हो उसे कोज कर डूंड कर दन्यवाद देने को सीखना है अब जादा जब स्तूती करेंगे तब बहुत सारे मामले में आप प्रार्तना किये विगर आपको चमतकार हो जाएगा परमेशर आपके मन की हसरत को जान कर कारिये करेंगा इसले परमेशर केले आप बहत्तरीन स्तूती कीजिए आपके उसे ठेके में लिया हुआ वाट्टी क्या मैसे उसके ले दी जाने वाली हिस्सा मैसे एक है स्तूती स्तूती करने का निर्ने लिजिए बार बार अमारी जुबान से होटों से स्तूती निकले बार बार निकलना है कि स्तूती मैं बहत्तों को देखा हूँ गाडी में यात्रा के दोरान और गाडी स्परकार चलती रहती है वे फलाना फलाना बाते में जारी रहते है अगर अच्छानक ड्राइवर ने सडन ब्रेक लगा दिया तुरंद स्थुति स्थुति उना कहा बत वंद आता है तो इसका मतलब जब तुम्हें दुरगटना सामने आता है तब स्थुति तब तक तुम जो सलामत चल रहे थे तब तक स्थुति नहीं देखे अमारे स्थुति में एक स्वार्थपन है बड़ी कुशी से स्थुति देना है सिर्फ जरूरत के लिए स्थुति नहीं बलके हर दशा में स्थुति करते रहो अलेलूया अलेलूया चाहे बलाई क्यों नहीं या बुराई क्यों नहों स्थूति होवें यह जरा सामर ले दीकत होगी तीके बलाई के लिए स्थूति क्यों कहें लेकिन बुराई के लिए हम स्थूति देना ही चाहिए क्यों जानते हो उत्पति का पच्चास का बीस में युसफ कहता है पर मेशर ने बुराई को बलाई में बदल दिया सुनने हों के लिए बुराई बलाई में तब्दिल हो जाएगा यह ज्ञान होने पर हम बुराई में भी स्थूति करेंगे रोमयों का आठ का अटाविस क्या बताती है उसके निरने के मुताबिक जो कोई बुलाई गए इस प्रकार जो परमेशर से प्रेम वेतित करते उनके लिए जो कुछ होता है मानो बलाई के लिए होता है अम जानते है लेकिन वास्तों में वह हानी नहीं परन्तु वो तुमारी बलाई के लिए क्या समझ में आ रहा है आज ही आपके लिए बुरा लगता है लेकिन यही चीजे आपके बहुष्यकाल के लिए एक बलाई का कदम है बहुष्यकाल की बलाई के उचित में यह सत्य है इस पर पूरी तरह विश्वास कीजिए हमें कभी भी बुराई ने करेगा औरन तो बुराई को बालाई में बदल देगा और सब कुछ इस सारी बातों को बलाई के लिए गवाई करेगा कस्टम वंदालन देए उपले सोन्द बोगोड़ा कोई भी तकलिफ क्यों आए परमेशर के लोग निराश मत होई है यह इस प्रकार क्यों गट गया म सब्सक्राइब कर रहा है यूसफ का जीवन अमरे बड़ा एक उदारन है उसने पिता का आग्याकारी बन कर गया अग्याकारी का प्रतिफल क्या हुई उसकी गात करने का योजना बनाई गई गई उसे एक खट्डे में डाल दिये थे यूड़ अनियर को विट्व पोटांगे और वहां से उबार कर पराई के हातों में बेच दिये पर दामान कारियेंगे क्या ही पस्ताब की बात है अपर पोतिवार वीट लेंग वर वीन पली साटव पोट जैल लिग पोना उसके बाद पतिबार के गर पर उसके प्रति दोष्ट लगाई गई और बंदिग्रह में बेजा गया और बंदिग्रह में अब उसे डाल दिया गया अपर अंगरूंद ये ट्रवेड़ इल सिंगा असन तले देवन वह अर्तिना लेकिन वहां से जब निर्दारित समय आई तब परमेश अनल इसे सीहासन में उबार कर दिया अलेलुया अलेलुया तो पहल के किल पड़ें जो इन आल अड़कड़ कान तीमाई गई देखिए पिताजी की आग्या करी होने से बारंबर लगातर बुराई हुई आनाल इंड़े क्या वन सोल्लुआ लेकिन आज वह कहेगा अड़कड अलेलुया अलेलुया यूसफ गिन गिन कर दन्यवा देखिए अन्डवरे अनने के सखोधर रंगे इन्ने कुंडुलतु की पोटांगे विट्टु पोटांगे अधनाल ताने ना इन्ने किंद वयर्व कुल्ला वंदर रुगे प्रभू उस दिन मेरे बाईयोंने मुझे पोटिपार के पतनी मुझे पर व्यर्थ दोश लगाई इसलिए आज में यहां पर सिहासन तक पहुंचा हो सब कोच बलाई है तो और पियाओ के ने था रेंड वर्ष मरंद पोनान योसेप दो साल यूसुफ को बुल बैटा था और यह भी उसके लिए बलाई की कारण बनी अगर वो तभी सोचा होता अपने विबाग में बर्थन को दोने का काम सौपा होता यूसुफ को लेकिन अच्छी बाते की वो बुल गया इसलिए परमेसर ने उसे सिधा सिहासन में ले आया आर एक चीज जो भी होता है बलाई के लिए यूसुफ के लिए ना सिर्फ तो बुलाये हुए हर किसी के साथ यही होगा इसलिए बैतरिन स्तुति कीजिए लेलुया लेलुया एक तमाशा की बात कहते हैं लेकिन मतलब वाली बात है और आईया यपाम तोत्रम बंडिकुंदेर पारा एक बाई साप निरंतर स्तुति में लगे रहे ते पेरे तोत्रम उनका नाम है स्तुति की भाई क्योंकि हमें स्तुति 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 कहते रहते हैं लेकिन उनके पतनी को देखे बार बार गाई करती हैं दोनों अपने जेब में तलाश कियें लेकिन कुछी भी नहीं मिला तब कहा ना अमारे पास सोना है ना चांदी है परंतो अम ओचीज तुमें देंगे जो अमारे पास है येशु के नाम से उड़ कर चलने लग जा अलेलूया प्रेरितोंने सेवकाई की निर्मान किस प्रकार की ना सोने से ना चांदी से से वेवस्ण दिना ले और परमेशर के वच्चन से अमें अमें प्रेवलि यंगल इंद घालत लों अपड़ी दांगते यलोप पड़ा हमारी सेवकाई इन दिनों में इस प्रकार निर्मानित किया जाना है संसाई में आजकल की समस्या क्या है पलरुटे कंगल स्थापना त कि अमारे आंके केवल यहवा की वर लगी रहें कुछी लोग पुछते हैं तो फिर इसका मतलब संस्ता की क्या फाइदा है अम तो आजाद रह सकते पानत के लिए संस्ता नहीं संपती और इमारत की सहायता के लिए संस्ता नहीं परन्तो तेरे सिर्पर गुच्छा देकर तूजे सही राह में अगवाई करने के लिए संस्ता है परन्तो ऊपर से हमपर नजर रखने वाले दोजन की अवशक्ता है और जिश्वक्त हमपर लगाम लगा दिया जाए उस वक्त लगा दिया जाए अमारे गल्ती का एसास हमें जताना है और उत्तम उत्तम वचन देकर हमें मजबूत करना है एकक्ता में बनकर नकरना है वुलिंग बढ़ती नरत और आमें एक साथ जुठा कर चलाने इन कामों को निप्ठाने के लें संस्ता है या आज करण विस्वास में बढ़ते रहे। विस्वास के जीवन से हम परमेशा का प्रसन कर सकता है विश्वास की अमरी सेवकाई के जरिया परमेशर का प्रसन कर सकते हैं तब परमेशर उन्हें बहुताई से सम्रूत कराएंगे और तनका उतना ही दने जिसे हम गिन सकते वारंतो जो विश्वास के जरिये मिले वो अमारे गिन्ती से अपार है सभी परमेशर के जन विश्वास में विस्तार होना है हमारे ओर से विश्वास जब परमेशर के तरफ जाये तब परमेशर हमारे प्रती मगन होगा आपके जीवन की समस्या के दोरान आप जब परमेशर को पुकार होगे कि ये परमेशर तब वो पूछता है कि तुमारे विश्वास कहां ठीके सुरुवात में तु बाग दोड कर रहाता और चोटिसी मामले के विशेबी तु मुझे कोच्चता था परंतो अब तु बढ़ रहा है तेरी विश्वास कहां अलेलुया हमारा विश्वास बरा प्रार्थना हमारा विश्वास बरा शब्द हमें से प्रकट होवे कैसे विश्वास में प्रकटी होना क्योंकि विश्वास का प्रारम करने वाला अंत करने वाला ये सुमसी है इसका मतलब क्या है कियोंकि उसी ने आमारे बीतर विश्वास को सुरू किया है अंत करने का मतलब क्या है बर्पूर कराते हुए अंत करेगा नेलुया रोमयों की 10 का 17 प्रकार बतला ती ए विश्वास सुनने से मिलता है और विश्वास तक सुनने देवन्ट वसनती ना ले वर और सुनना तेँट ऺेंगे अफने ज़िए थैंसवार उस्वारीम घ्रिभी तेमाग में को यानिकार क elaborative सच्छाय को जानने कि जानकारी बढ़ती जैगी तो तो जर्ने को शट्रेश अरbbe इंसवार मैं यह को जानने का जांकारी की मश्णारी hard जब दिल में उत्रें तब वही है विश्वास लेलुया वसन तिना ले अरिव वरो वचन के द्वारा बुद्धी प्राप्त होता है अरिव अपड़िये इरदे तले एक गोलम बढ़ आदे विश्वास मामा और उस बुद्धी को जब अमर अर्दे में ग्रहन कर लेते तब व पर मेशर के विवस्ता में प्रीती होकर रात देन जो वेक्ति उस पर मनन करेगा वो धन्य है और इसी प्रकार जब वचन बीतर जाए विश्वास में विस्थार होंगे प्रियों में अगर आप तीन अत्याई पड़ेंगे और वर्ष्वत बाइबल वर्दर वास्त मुड़ तो एक साल बर में अब बाइबल को एक बार पड़ सकते हैं एक दिन तीन अत्याई योजना प्लान बना कर पड़ियें क्योंकि ये बहमूलिय का जाने नाम के बाइबल अमारे हातों में है इसे अम पराई विशे ना समझें सिर्फ रईवार के दिन कलिस्या में ले आने का वस्तु इसे ना समझें प्रती दिन इसे पढ़ना है आपके प्राण इसी के जरी एक किलाया जाएगा अलेलुया अलेलुया अल्ला वसन वासिंगे आँ ज्यादा वचन पढ़ियें अमरे कलिस्या में करीब एक आठ नौजन है और उनमें से दो माता जी है एक साल में बारा बार पढ़कर खतम कर देते और मैंने उत्साहित कराने हैं तो साल में एक बार इनाम देता हूं और जब मैं उन्हें इनाम देता हूं देते वक्त मुझे शरम हैसुस होता है कि बारा बार बार बाइबल को पढ़ाई किये हैं तो उन्हें इनाम देने के लिए योग ये नहीं इस प्रकार अमरे पास एक आठ जन है आर्मुरा वास्त ने शुलूआ वे कहते हैं कि मैंने प और पढ़ने से वचन बीतर जाती है और पाप करने से अमें रोकता है और अमें घ्यान देगी वलिक दीबमा आई वलिचंगुडुको अमारे मार्ग के लिए दिया बनकर उज्चाला देगा और उसी के साथ अमारे विश्वास की विस्तरन भी होगी अगर आपके विश्व बढ़ गया तो आप साहजकार बन जाएंगे विश्वास के वर्तमान की सारे हार आपके लिए दूर की जाएगी आपके आसों के बीच में चमत कर तुम्हार लिए होंगे अले कुनी विगल अमारी ताले निमर वीर है और आपके सुर सिर जुकाव हटकर आपके सिर सिदा कि जाएगा तुमारे तमाम बंदर तोड़ दी जाएगी अवत्तमाग शैतान की चत्राई ना खाम होगी विश्वास हमेंगे विश्वास कहां हालेलूया और परमेशर को अमारे और से दी जाने वाली बागों में से ये एक है एक दिन प्रभु एस मसीज सामरी कुआ के पास पेटा आ मरिया स्त्री बंदर और एक सामरी स्त्री आई तागत गुट पूचा मेरे प्यास के लिए दे प्यास के लिए थे अवारे अशने सोचा यहूद्या कर प्यास के लिए मुझ से क्यूं मांगता यहाधी प्रमे पेसना बड़े बड़े जाति की गमंड की विश्वा बैसना और उसे कुवा के इतियास के बार में सब बताएं लेकिन उसके जीवन की हाल तो बेहाल एक रमार बात गंबीर बात है अपरा कातर सुना उसके बाद पर मेशर ने कहा हुआ यह तो यह दी मुझ से मांग ली होती हुना कुल रूरंद वुर्गर तर्णी रना गुड़ तो ऐसे जल मैं तुझे दे सकता था तो तेरे बीतर से निकले रूबो तुरू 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 ताहन डुका दाद जीवत नीरतर और ऐसी जीवन की जल में तुझे देता जिसे पेने से तुझे कभी प्यास ना लगे अंडरे कंदातु मामीट को पट्ट अधू उस दिन उसे प्रान की उद्दार हुई अबर मोलाम येश कुस्तू के समारिया क्रामत ले मुंदनाल उलियतिन वासल तरक पट्ट और उस थ्री के जर्ये सामरी देश में येसमसी के ले सेवका इकले तीन दिन के ले मार्ग खुल गया राम मकल अनेवरं कत्तराल संधी के पट्ट औ और बस्तिके सारे लोग प्रभू एसमसी से मुलकात किये गए तागत किता प्यास के लिए दे रूम तन्नी रेया वर केट के विल्लाई उसने सिर्पानी की मांग नहीं किया आत्म ताख तोड़ के परांतो प्रान के प्रतिय प्रतिय प्यास के साथ पुच्छा अलेलुया क्रूस पर लटखाने के दवरान कहा कि प्यास हूं कौन सी प्यास प्रान के प्रतिय प्यास अज हम उसके प्यास को बुचाने वाले बनना है आम सभी को देकर प्रभुने आवाज हुटाया जी हां मैं प्यास हूं मात्र उस दिन के लिए नहीं परन्तो आज भी प्यास है क्योंकि दर्द वही जाने क्यों इतने तमाम दर्द नात्त माकल मीट कपड़ वो दर्का है इसले कि प्रान की छुटकारा के लिए और जुन्ड जुन्ड बनकर नरग की ओर चले रहे है तुरुम्प वेंडो ये सारे जुन्ड येखवा की ओर फिरे रुवनुम के टुपो कोड़ा कोई भी बिगडना नहीं लारुम का त्रंडे वर वेंडो बल्कि सब पर मेशर के ओर फिरे ताहं दान्द इन्ने के मावर यंदिक के प्रतिफल में आब ऐसके लेख क्या देना है तुमा किव प्राणों को दुमा को लदीं धुन्ड है ने है गया दाम को थो ये अडवम Eduard कोडत रहे उसने कहा कि प्रवु मैं तेयरे सात आ जाता हुं एशु ने कहा, तू अपना गर लाट जा, और मैंने जो कुछ तेरे साथ क्या हो अपने गराने को बता दें, इस तेरे गाउ में मैंने तुझे गवाट हराया हो, इसलिए तू जाकर सुनाने लग जा, और यही है तू मुझे देने वाले हिस्सा, तू अब तक जो कब्रस्तान में जी रहा, अब गर जाकर जीवन बिता, इसलिए तू मुझे देने वाले बाद, वह ही है जो मैंने तेरे साथ क्या, उसे दूसरों के सामने गवाई के तोर प्रचार कर, प्रभू परमेशर चाता कि हम एस मसी के बार में दूसरों को सुनाए, प्रभू अमें इसलिए चुन लिया ताक कि हम उसके सद्गुनों की प्रचार करें, और जितना ज्यादा आप एस मसी के बार में सुनाओगे उतना ही ज्यादा, आप प्रभू एस मसी का हिस्सा को उसे देते हैं, तब अब उसके प्यास को बुझाते हैं, अलेलुया, अलेलुया, एक दिन प्रभू एस मसी ने एक अंजीर पेड़ के पास गया, और फलों की तलाच खिया, और बुखे था, और खाना था, और जांच किया कि फल मिलेगा, नहीं मिला, और पुचा तु ये दर्ती में क्यों है, शाबीतार, शिराप दिया, अंजीर पेड़ सुख गया, आजी परमेशर चाता कि हमारे जर्ये उसके बुक मिटाएं, आप र अपरहाम के घर डूंड कराया, आपरहाम नल्ला वरंद कुड़ता, आपरहाम ने उसे बैतर इन बोजन दिया, इंडे के नमक अंदवाई पिल ले इंड़ वाई तु कोड़ लंगे, लेकिन मान लिजे, हमें आज ये सोबागयता नहीं है, अना नमड़ तुले हम आपर कान आपके जीवन में से प्रेम प्रकट हो, कुशल, सांती, मेल प्रकट हो, और सदगोन, सैन सिल्ता प्रकट हो, नमरत, सैयम प्रकट हो, ये अच्चे सदगोन, ये सारे आत्मिक फल है, इन चीजों को परमेशर आप से अपेक्षा करता है, ये बीट जमान के कोड़ु कवेंड और गर के स्वामी को देने के हिस्से में सावधान रहे रहना है, और इनी को परमेशर अपेक्षा करता है, मलकी आ मूणर पतले, मला की का तीन का दस में, ये उड़े दसमा पाखेंगे, लोब कारणी के हिलों में येंगे, और पूस्ताएं कि मेरे दान, दसमास, कहां, करत केटा परमेशर ने पूछा क्योंकि यह उसकी इससा है और इन हिस्से को परमेशर के आंगनों में लाना है अधर सुना परमेशर ने कहा अपरलो तिन बंडग साले तरब तब में स्वर्ग के उस बंड़ार को खोलूंगा अब और तोर से मैं तुझे आशिशित करूंगा इद नन्मेगलों परलो तिन देवन पुरुपड़ करा है अधर जीवन की आड़रे का अवशक्ता के प्रती स्वर्गिया परमेशर जीमेदारी लेते हैं परत्तिले उर्वा की जोतिगलीन बिदावानवर नमकानी पितार करा है और परत से नरने करके जोतियों का पिता अमें द उनको तोटते तंदे तुझे मेने वाटिका दी तोटतिन कनिगलील इंद पंगे अनकी जलते वेड़ और वाटिका की फलो में से इतना अंश मुझे देना है और यही उन दिन में परमेशर अपने दिस्टांद के जरिये बताया और इसी प्रकार आज जो कुछ तुछ तु अंश अमारे हात में ना रहे हमारे आत में जो कुछा में मिले उनमें से दस्वा अंश परमेशर ता है उस हिस्से को लेकर हमारे काम करने किला में कोई हक नहीं वचन पर यकिन करने वाले इस विशे को पूरी तरे पालन कीजिए परमेशर अपार तोर से आशिस देना चाता दस्वो पाखंगलील उनमया इरुपो दस्वो अश्में इमानदारी जताएंगे दान के विशे में इमानदारी जताएंगे मनपूरो मागच्रीवो तन मन्से करें पर मेशर केले करें मनुश्य मुगत्वार को गुड़ा मन्शे का चहरा मत दीकिए प्रवा मत कीजिए अगुद्ध परमेशर ने बुलाया वह अरी अगुवाई करेगा परमेशर की है परमेशर जर्रोतों को पूरा करेगा वारं तो परमेशर के जेनो जो कुझा हमने परमेशर से पाया है उनमे से एक आशिडेने का हमारा हक बनता किसी भी मनिशे का चैरा देखने से या उनकी परिस्तती देख करके नहीं परमेशर के वच्ण के मुताबिकाम देना है इसले वच्ण के प्रती आशिष अमरे सिर पर बसेंगे खुट पदिल संदोशमार करुण देने में कुशल रहना है कर्तर काख कोड़कन। पर मेशर के लिए देना है इननमना सुल्वे नंडु सुन्नाल और भी यदी में कहूँ पत्तिल उन्रे अन्बद उन्मयले पूर्वतार को रख्य पटर करें और दस में एक अंश अमारे पूर्वज़ों के लिए परन्तो नया नियम के विश्वासियों के लिए सब कोच परमेशर के लिए दी जाए और सुरुवात की कली से इस प्रकार करती थी सबी लोग अपनी अपनी वस्तों के बेच कर प्रेरतों के पैरतो ले रख दिये लेकिन आज कितने जनी सानवों में जारी है और सेवक लोग भी पूरी तरह इस प्रकार नहीं की अधूरा पड़े हैं इसलिए अधूरा पड़ पड़कर दस्वा अश में भी अम अधम ना हो जाए तब बहुती अधम बन जाएगा अडिपड़े मोल विशय याने दस्वा अश देना परंतो नया नियम के विश्वासी जरूर अवश्य उससे बढ़ कर दे मेरी जानकारी के मुताबिक बाइबल का टिपनी यही है बहुत सारे प्रकार के उपदेश हो सकते हैं क्योंकि इस बाइबल की सहायता से अच्छे उपदेश भी प्रचार करते और दुरूपदेश का प्रचार भी करते परंतो परमेशर को देने की मामले में दस्वा अश याने एक मूल और उससे घटना बिल्कुल नहीं अला अधर के मेल संदो शमाई ताराला माई कोड़कर वड़कर वर रहन तो उससे बढ़कर उदारता से या बहुत आए से देना चाहिए लिलुया अलेल की सबीविए खिर्टर के रखेशली तुओ और जो चीजेए परमेशर ग्लेए दीजाये उससे परमेशर की और केते लिचये और ना कंसर का हिसी सगो कैसर को देना है एंए वन उड़े बलंगले कुरित तो सुल्लिए कूंड वंदे और में बता कराया सरकार के लिए भी एक नियम है उमारे आम दनी के लिए कर चुकाना है निलत का न भरी चुकाना है जमिन का कर चुकाना है इमारत के कर जो कुछ कर नुक्त किया जाए उन सारे कर अमें चुकाना है और कुछ कर चुकाने में धीकत मैसुस होती है उसके लिए हमें क्या करना है परमेशर के और प्रार्त ना करना है कर चुकाने के विशे में सीधा रहे ना डाम वीट ले करंट को पनंगट लेन फ्यूस अपड़को वंडिया द्वरा कुड़ा आइसा कभी हालत ना हो जाए कि हमारे गर पर बिजली का बिल ना बरने के कारण फीस को चिनना ले जाए और कहीं ऐसी अवस्ता ना हो जाए कि हमारे फोन का बिल ना बरने के कारण इंकम और आउट गोइं का बंद ना किया जाए परमेशर चाहता है कि हर विशे में हम बलिबांती और टिक टाक रहें रोम और पदिमोंडा मदिगारत ले पावल अधे रूंब विला का माघ बेसी रोम्यों का पत्री का तेरवात्याई में पावल सिन विशें को प्रतीस पस्ठ लिका है सात्वा वचन में कहता है और हर किसी के लिए जो भी कर्थव ये निबाना है उसे निबादें अगर किसी के लिए पड़े तो उसका डर मनें अगर कोई आधर्नी ये योग है तो उसके लिए आधर दिया जाएं अगर बारत के नागरिक हो तो बारत देश के हर विदी का पालन करना है हमें चलाने वाले सरकार के लिए हम विश्वास योगी रहना है और कहीं प्रकार की बहाना बोलकर हमारे करते विए निबाने से हम छुकना नहीं और हर विशे में बलिबानती रहें और मात पालखों के लिए बच्चे की वर से की जाने वाले कर्तव ये भी है और इस विशे पर मैं एक बात कहला चाहता हूँ की बड़ी तक्लीफ और परिक्षरम के दोरान माता पिता बच्चों को जनम देते और बच्चों का पालन पोशन करते करने को सिक लो बच्चों के लिए उनके माता-पिता ने तमाम बलाई की है उसके बदले में बच्चे अपने पाल्खों को बलाई करना है मेरे माता पिता जिसने मुझे उठा कर ले चले फिरे उनके बड़ापे में उनकी सतकार करना है उने तु पालना है पोशना है और उने देखकर अंदेख नहीं करना है पालखों का देख रेक करना है उने मुझेरों की सराई में बर्ती करना आपके लिए आसान क्यों नहीं हो सकती परंतो जिननोंने आपको जनम दिये आपके पालन पोशन किये और नाखेवल उनके लिए एक देख रेकिया वशकता है परंतो वे आप में से आप से प्रेम और प्रिती क्या पिक्षा करते है मुझोर की सराई में उन्हें ये चीजें नहीं मिलीगी इसलिए अपने माता पिता का देख पाल कीजिए आपके लिए तमाम कर्चा किये आपका पालन पोशन किया है तुमने जो कुछ चाहा तुमारे ले करिद कर दिया अजी तु कमाता है तनका लेता है पर्मेशर के जैनो पर्मेशर इन सारी बातों पर ध्यान पूरक है एक बार एक वेक्ति ने कहा पास्टर, हमारे पिता को देने का जरुरत नहीं उन्होंने अपनी बाश्चा में कहा बल्कि मैंने देना वहां से यहां आना है वहां से यहां आना है क्योंकि मेरे पिताजी के बास तमाम संपती है इसले ये वेक्ति कहता है मेरे पिताजी मुझे देना है बल्कि मैं उसे ना दूँ इल्ले इल्ले नहीं नहीं तरटों वो देने दीजिए नी संपाधी करें लेकिन तूजो कमाते हैं इसमें एक हिस्सा पिता को देदे अवर उल्ला संदोश्व पड़ो उसके मगन आनंदित होगा अशिर्वादा मामा से तुझे आशिष बनेलुया अलेलुया अलेलुया तंबी एनक वेंडा पायनक इरुकना सुल्वार अपिताजी कहेंगे बेटा मुझे नहीं चाये मेरे पास है इल्लपा येंपांग कोंज होंगे रिकनों नहीं पिताजी मेरा हिस्साभी आप रख लिजिए अंदोश्मा खुड़ करनों कुशल तसे देना अगवाद गुड़ का दिए इस आप देख करके नहीं देना गुड़कर देना जो है उनमें से दीजिए प्रवचे बदलन मैं चैनगे और बदले में परिनाम के तोसे पालकों को सायत कीजिए इस आरी चीजे जो परिनाम के तोर से अमें करना है और गोड़कर दिलून मैं आई रिकरो माइन करतर पार्किरा और परिनाम के मामले में क्या हम वफादारे परमेसर जांच रहा है ननक पार के वर्गरे जमाने और लेखा देखने के लिए आने वाला स्वामी रंडावदा के दूसरा मत्यू इरवती नालावदा बोजनंगोडुत्त अवर्गले विसारिक्यम पड़ी एजमान वैत्त उन्मयं विवेगममुल्ल उल्यकारन यावन एजमान वरंबोदू अपड़ी सैगरवनाग कानपड़गर उल्यकारने बाकियवान आमेन पड़ी एंधी में अलेलूया इंगे वर्या जमान यहां पर एक स्वामी उल्यकारन अपने सेवक से तंट वेले कार अरगलुक बोजनंगोडुत्त विसारिक्यम पड़ी नियमिकिरा अपने सेवक को इसलिए तेहराए ताकि उसके उसके हातों के आधिन जितने भी उसके लिए खाना के लाएं यह सेवक का काम क्या है वेले कार अरगलुक पखरंद गोड़ुक के वेंडों नौकरों को बांट कर देवें इसलिए निक्त किया गया और स्वामी के आगमन के समय हिसाप मांगेगा पहला लेका देने वालों का प्रतिफल देने वालों का हिसाप और दुसरा हिसाब है उनके प्रति हिसाप जो बांट कर देना है बांट दिया जाए पकरंद गोड़ुक तल बांट कर देना ये इसाई जीवन का एक मैतपूर्ण विशेई है पर मेशर ने आशिष को रखा है आशिष का सोता जर्ना वही है उन में से जरासा अमें उंडेलता है अम एक दरन के समान है इस दरन पर उंडेलता है अम इसे दूसरों से बाटना है बाटने में विश्वास योगियता स्वामी लेखा मांगने आएगा बाट कर देने का विशे में इमानदारी यहां का सेव के कास इसलिए न्युक किया गया रोमयों का पत्री बारा का आठ बतलाती है बाटने वाला निस्ख पत्री आठ बतलाती है होकर बाटना है इंदकार यहताई पहरंद गोड़के इंड़ पुरुप नमकर कर दो और किसी भी विशे को अगर बाटने का जिम्मेदार्य अमरे पास हो अगरंद गोड़के में वह इसाप मांगेगा बाटने का विशे यहने कहीं सारी चीजों का पर होता है पहला मैक का जो सिट अपता हो ही सिट अप कीजिए हालेलूया अगर बाटने का विशे में एक वफादारी अधुरुप मामला है लेकिन किसी भी बाटने का विशे में अपकर नहीं दे सकता हूँ तीन उमर का बच्चे को कितना देना है और दसाल के बच्चे को कितना खाना देना है और वीस साल के उमर के बच्चे को कितना खाना देना है क्या सब एकी मापन में तवड़ी होगा नहीं ऐसा नहीं कर सकता यह मूर्क था है अंद अन्द निलम की तक और उनकी दशां के मुताबिक ये बच्चा इतना का सकता और ये बच्चा इतना का सकता विवेगतूर पंगवईतु कोड़ करूं समझे सूज बूझ के साथ करना है लेकिन साउधानी से बाटना है ये सारी लेक पर वो ध्यानपूरक है और घरों में अमारे कर्तेविय को बाटते हैं बच्चे बढ़ते बढ़ते बच्चें को काम बाट कर देना है कि गर का अंदर का साफ सफाई करना तेरा काम और तू गर का बाहर साफ सफाई करना है और तेरा काम क्या है दुकान जाकर सामान करीत कर लाना है और तू क्या करना है पेड़ पौधों को पानी सीचना है और तेरा काम क्या है बर्तन तमाम दोना है बच्चों का कर्थव यह बच्चे द्यान दिजी हर बच्चे अपने अपने काम घर पर निप्टाना है जिहां जिस गर पर तु पल रहा है तेरी पोशन होती है काता है पीता है सब करता है तेरे उमर के मुताबिक तु अपना काम को निबाना है अईसा करने से परमेशर प्रसन होता यह तेरे उन्नति के लिए आशिश का कारण है अगर ऐसा बोलकर उन्हें पालेंगे तो कैसे होगा? कालियाना मुड़ जोडने प्रजने आगे फिर उनके शादी के बाद समसिया सुरू हो जाएगी क्या शादी के बाद आप तोड़ी बोलेंगे मेरा बच्चा कुछ ने जानता? और कुछ माता पिता? हाई मेरे बच्चा को कूप पढ़ना है पढ़ना है पूछता हूँ क्या पढ़ना है? पहला सिष्ट चार को सिखाईए सिर्फ उनके दिमाग में बुद्धी को खिलाना काफी नहीं वाल के पढ़ना मुदले परन्तो जिन्दगी के मामले में सिखाईए परमेशर के बच्चे इस मामले में चौकसी रखी उमर के इसाब उन्हें काम दिया जाए अपने काम को खुद करने के लिए सिखाईए आजके बच्चे बड़े होने के बावजुद उनके कपड़े को माता दो कर देती है और बच्चे जिस ताट में काती है उस ताट को माता जी साफ करती है ये तो ये बच्चा कब अपने बाद को कुद करने सिखेगा ये सारी बातें ठीक नहीं बच्चे की प्रगत्ती में येदि आप वफादार होंगे तो बच्चों को आप काम सवपना है बच्चे जब जवानी तक पहुँच जए तब उन्हें आप काम देंगे तो नहीं सुधर नहीं सकता बच्चपन से उन्हें सिखाईए जब बच्चा है तब चोटा काम भीजिए लेकिन बच्चपन में से आधत में लगाईए तब उन्हें एक पक्खा मन प्राप्त होगा अगर आप तक आप नहीं किया हो तो इस कन्वेंसन समाप्ती के बाद करने लग जाए कामों को बाट कर देना है पती का करतव ये है पतनी का करतव ये भी है बच्चों के करतव ये भी है जब सबी लोग अपने-पने करतवी के निवाए तब घर पर आशिश होगी इसले काम बाटने का विशे में इमानदार रखना है मानलीजीए दो एकी उमर के बच्चे हैं लेकिन एक बच्चा उनमें से कम जो रहे हैं लेकिन दुस्रा बच्चा इस बात को उस पस्क्त समझना है इस प्रकार सुज बूझकर समस्दारी के साथ काम बाड़ दिया जाए। प्रतिबहा के मुताबिक काम दिया जाए। यह सारी बातें हमें करना है। बुद्धी के मुताबिक सिख्षा। एक वेक्ती 12 में कूप मार्क सिलिया। अगर आप सोचेंगे मैंने बड़े को इंजिनेर बना दिया इसले चोटे को भी इंजिनेर बनाऊंगा ऐसा करना गलत है उसके दिमाग जितना है उसके मुताबिक उसे काम दीचे क्योंकि आप उसके पर में ठीक जानते कि वो बराबर पढ़ने ही पाएगा फिर क्यों आप उसके उपर फाल्त में कर्चा करते हैं तो इसले उसे समझाना और उसके लिए एक कारबार सुरू करके देना इसले अम समस्तार और करा सेवक बने इस प्रकार संपती बाटने का विशे में प्लेटल सापाड बाटने का विशे में और तब तब की प्रेम कहां चले जाता पता नहीं पॉली स्टेशन लवी निकरार गए आकिर कहां जाकर कड़े हो जाते हैं पुलिस चोकी में अधालत में कड़े हो जाते हैं अब इस मामले में जनम दिये माता पिता एक बाज में है और जनमाए गए बच्चे दुसरे और जिस प्रकार वकील उने सिखाते हैं उस प्रकार एक दूसरे के किलाव जूट बातों को बोलते जाते हैं इधर लाम पर लोगं बोगाद ये सारे कभी स्वर्ग नहीं पहुंच सकते हैं ये इन कुझो सखीत तुकुला कुडा दे क्यों जरातासा बर्दास क्यों ने करत अगर जाइजाद में आप क्यों कम हिस्सा मिलने पर बर्दास क्यों ने करते हैं लेलूया लेलूया पर पूछा जाता है इसके बदले में आप बुराई को क्यों न सह लेते हैं लेलूया करत नम की तरह जरोड़ जरूर क्यों आप से बिदे सांधर है हम प्राप्त करना है क्योंकि आप से भी पर में हिसाप मांगने आएगा माता पिता जो बच्चा उन्हें ज्यादा मस्का मारते उनके लिए बड़ा हिस्सा ना देदे इन मामले में डंग से निबाना है और समय उरे अप्पामा पंग वैकें बद और प्रच्चना उंदर छे एक बार माता पिता हिस्सा बाड़ते समय एक समस्य आ गया अपने बच्पन से बाहर जाकर काम किया और उसके छोटे बाईयों को पालने पोशन में मददकार बना तो इसले उसके लिए जादा हिस्सा देना नियाई है ये बात से सहमत है मैं भी समझ लिया पिताज ने बराबर किया और जब इस विशे को दूसरे बच्चों को बताया तब समझ गये हर मामले में करापन के साथ और समस्दान के साथ निप्टाना है बाटने का विशे में परमेसर हमसे इमानदारी के अपिक्षा करता है और इसी प्रकार प्रेम को बाटना है एक समान सबसे प्रेम करना है बक्षपात न करें सिर्फ एक बच्चे के साथ ज़्यादा लाड़ प्यार ने दिखाना सच मोज परमेशर के बच्चे इन विशे में चौकसी रखिये अमारे जितने भी बच्चे हो एक समान सबसे प्रेम प्रदान कीजिए और इसी तरह कलिस्या में अमारे हर एक विश्वासी के साथ एक समान प्रेम प्रदान करना है मंडली समाप्तोंने के बाद एक चार जन मिलकर एक जुंड में जुट जाते है कलिस्या में 200 जन है लेकिन ये चारो जन के बीच में गहरी दोस्ती पाच्वा वेक्ति को देकर स्थुती धन्यवाद ने कहते ये सब सही प्रगत्ती नहीं आप उनसे बाचित करने का विशे मुझे कोई शिकायत नहीं लेकिन चर्च कतमोने पर सब दुसरे को बदाई दीजिये ये ए संतों के बीच में रहने वाले एक था हर किसी के साथ एक समान व्याहर करना है और हर किसी के साथ एक समान बराबरी अंत्राल भी रखना है अगर ज़्यादा गहराई निप्टाने जाएगे और असल्गढ़ों अंत्रव तो भी गिस गिसाँ आ जाएंगे, समझदार के साथ हर किसी के साथ लगा रखना, हर विशे में एक अंत्राल होना है, लेलुया, अडिकटी बाइबल लवर वार्त रुख, बार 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 बाइबल में एक शब्द है, तेरा और मेरा क्या संबंद है, क्या अपने पड़ा है, येश्व एक बार अपने खुद की माता जी से सवाल पुछा, येश्व तरी तेरा और मेरा क्या लेंदेने, कब पूछा, तूने सीमा को तोड़ दिया, तू मेरी मा है, अनना देवन को अना को उल्ड़ वर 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 गुड़ वर गुड़ वर गुड़ लेकिन परमेशर और मेरे आपस की रिस्ता में बीच में नहीं आना, और सीमा को सही दंग से पालन किया, और दाउद जरिया के पुट्रों से पुछता है, जरिया के पुट्रों, तुमारे और मेरा क्या है, वे उसके चचेरा भाईतें, आज मटुला इवर का वीर गुड़ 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 और मातर ही इनके लिए जान तक देने के लिए तयार रहने वाले थे हैं, योवाब आसहेल, ये सारे लोग दाउद के लिए प्राण देने के लिए भी संकोच्चने करते हैं, ये पुड़ दा मन पड़ाई तलैवन इनकर द विट्टे यले तांडी राजा आउट पेस रान लेकिन जब सेनापती पद का सीमा थोड़कर राजा के पास आया, तुर्ण राजा ने रुखावट लगा दिया, ये खाट दिया, कि तुमारा और मेरा क्या है, उन्मयान अंद आईकियत ले अन्योनियत ले, एक असली सहभागिता संकती में, तन मन से प्रेम प्रस्तुत कर अदे वेड़ेले विवेगत तूर नडंद खुण वार उसी समेच सूजबूच कर कार्य करना है, अलेलुया, पलेटंगे लेधाम परच्चन है, और कई स्थानों में समस्या का कारण येही है, जादा जब छिटकने जाते तब समस्या पैदा हो जाती, अगर हर किसी के साथ एक समान व्योहर करेंगे तो कोई समस्या नहीं, अलेलुया, येंगुम इंद अन्ब खुरुदलील वर नल्ला पहरंद खुणुदल पेंटो, इसले प्रेम दिखाने में साइडंसे बाटना है, और पुस्ताच करने में बाटना है, वेले इस तलत्तिले, नौ क्रिस्तानों उगलु किलर करोंगे वेले हिलाई पिरित्तो कोड़ु पधले आपके आदिन वालों को काम बाटने में आप चौकसी रखना, तनका बाटने में सावधानी जताना है, र मामले में आप विश्वास योगी रहिए, आपके निच्छे की लोगों को जब आप अगवाई विश्वासियों की अगवाई करतें, सेवकों का गवाई करतें, वेले इस्तरत तुले पलने लेएले नड़त तुकरों, और नौक्रिस्तान में कई रीथी में अगवाई करतें, और इन सारी विशे में एक तीन बातों को आप अपने मन में रख लिजी, यारे वो कि किसे जिम्मेदारी सोपें, और तीन येस अमारे मन पर हम रखना है, येक वरिष्ट, वरिष्ट ता बहुती अन्युवारिये है, और दुसरा सिर्फ वरिष्ट होने के नाते नहीं देना, दूसरा एक येस है, सिंसियरीटी, यहने विश्वास योगियता, और सिंसियर आर कारा, वरिष्ट होने के बावजूत, क्या वो सिंसियर है, क्या अपने काम में सिंसियर है, या कार खानाय में सिंसियर है, और उस विश्वास योगियता पर भी ध्यान देना है, और तीसरा विशेस्ता है और उनकी विशेस्ता क्या है अगर मैं इस पद को सौपों क्या कर पाएंगे या तो उनके उच्छीत और कुछ उने दिये ये तीनो एस अमारे याद में हर्दम रहे वरिष्टता विश्वास योग्यता विश्वास योग्यता सिंसियारिटी ये तीनो मामले में जो वैक्ती प्रतम होवे उने चुनना है और इनसे बढ़कर परमेशर की इच्चा और परमेशर का एक मार्ग दर्शन भी है हालेलुया नाम होंड़ा इसयम बढ़दु जब हम ये काम करें चाहे परमेशर के सेवकाई की मामले में क्यों नहोंड़े तेरिंदु खोड़ दलिक इंद मून्दु कारी येंगला पार करो हमारे चुनाव के दोलन ये तीनो चीजों पर दियान देना है जरूर देखना है और इन सबसे बढ़कर परमेशर की युक्ती क्या है उसकी क्या मार्ग दर्शन है और येही बातें अमें एक वफादार बठादारी करवाईगी इनमें और एक विशे को बतला कर समाप्त करना चाता हूँ येशु का कहा हुआ एक कुपशूरत शब्द है और कोई भी निप्पोन व्यवस्ता पक पुराने में से और नया में से देता है हमारे बाइबल अध्यन में पुराने नियम से और नया नियम से लेकर हमें सिकलाती है वच्छन को बाटने वाले दोनों बाजु में से निकालना है सिर्फ पुराने नियम नहीं सिर्फ नया नियम नहीं पारंतो दोनों में से जब निखाल कर बाटेंगे तब सपस्ट सचाई प्रकट की जाएगे अलेलूया आगवे यल्ला पहरंदु खोड़ुपदिलों विवेगमम उनमयम कत्तरी दरवाकरा इसले बाटने का अर विशे में परमेसरम से अपक्षा करता है कि अम वफादारी करें और इमांदर रहें और दो भातें मैंने अब तक आपको बताया हूँ फल्वंत होने में विश्वास योगी रहेंगे बाटने के मामले में अम वफादार रहेंगे स्वामी इन चीजों की लेखा मांगने आएगा कर्थरिंसित्तों सेथीडनित्तों तत्तों सेथेन एन्नै आर्पनितेन येशु अल्लाम आसे इप्पूविल वेरे इल्लै एन्डुम् एनक्कपर आरूदले एशु अल्लाम आसे इप्पूविल वेरे इल्लै एन्डुम् एनक्कपर आरूदले आनंदमाई इन्पक्कानां एकीडवें दूयप्पिदाविन्मोगां तरीसिप्पे आनंदमाई उम्मै पिन्सेंदु उल्ययं सेइधु उम्पादों सेंदीड़ वांचिक्कीर तारूं देवा एलैक्कुम् माराद उम्कीरूबै कण्पारूम् एन्रूम् नां उम्माडीमै तारूं देवा एलैक्कुम् माराद उम्कीरूबै कण्पारूम् उम्माडीमै आनंदमाई इन्पक्कानां एकीडवें नूयप्पिदाविन्मोगां तरीसिप्पे आनंदमाई और चावदासे लेकर तीसवा पत्तके ये द्रिस्टांद सामिल है और ये जमान स्वामी तनडे उळियक्खारगलक्कुम् अपने दासोंको और वनक्क ऐंद दालंद गळूम् एकको पाच दिनार और वनक्क रंड तालंद गळूम् और दुसरे को दो दीनार और वनक्क और वनक्र तालंद गोडुत्त चन्रां उसे देकर स्वामी ने कहा दन ये है ये मेरे दास तु जो करार वफादार है तु तोड़ी सी में वफादार ही निवाए इसलिए मैं तुझे बहुतों के लिए अधिकारी टहरा हूंगा और कहा कि स्वामी के कुशल में सहबागी तोजा और जिसने दो दिनार को अशिल किया था और उस दो से चार में बदल दिया और उसी को भी इनी शब्दों को देकर उसे बदाई दिया तेरे दी हुई दिनार को जमिन में मैं ने डग दिया था क्योंकि मैं जानता हूँ तू ऐसी स्वामी है जहां पर नहीं बोया वहां कटनी करता और मैं ये भी जानता हूँ कि तू बयंकर इंसान है जहां पर छिड़कता नहीं वहां कटनी के पेख्शा करता है इसले देख्ये तेरी दी हुई चीजों को संभाल कर मैंने लाया आप ले लीजिये जमान सोनना तब स्वामी ने कहा अल्लादवनु सोंबन मान वुढिय कारने हे दूस्ट और आलस दास येंदू चोल्यावने कडिंदु कोण्डा ये है बोलकर उससे उल्लाहना किया आप नड़त तालंद एड़त पत्त दालंद उल्लावनुको गोड़ता उसकी दिनार को उससे चीन लिया और जिसके पास दस ता उसके पास सौपा गया इंद अनाम देखते हैं बायन बढ़त तवेंडिया वरगलीन उनमाई इस्तमाल करने वालों की इमानदारी बालन गोड़ु को वेंडिया वरगलीन उनमाई करतर पाकरा और परिनाम देने वालों की इमानदारी को परमेशर देखता है और बातने वालों की इमानदारी को परमेश तूने अपने स्वामी का विश्य गलत समझा है तेरा स्वामी ने तेरे हवाले क्यों किया तोड़ी उसे संभाल कर उसके हाथों में देने नहीं परमेशन ने इसले दिया ताकि इतु उसके सहायता से और भी मौल सके इसले अम जितने भी दिन आर और जितने भी शमता जितने भी कूबियां हसिल की है उसके लिए लेखा देना पड़ेगा हमारा पायावा अनुगरे वर्धानों के हिसाब में देना है और जिसके पास जादा दी गई उससे जादा अपेक्षा की जाएगी और जिननने जादा बलाई और आशिष की आसिल किया है क्या आप डंग से इस्तमाल करते हैं और जो कैया वर्दान सामरत आशिल किया है या आप डंग से इस्तमाल कर रहे हो आपने दी हुई कुभी की इस्तमाल की सप्रकार कर रहे हैं तुर्खाल नाम की बहन वो सिलाई की काम जानती थी उसने अपनी काभ्यलता की इस्तमाल की और जिस कारण बहुतों के ले वो एक उपयोग का कारण बनी रही जब एक दिन उसकी मुर्ती हुई लब सब के दिल उसके ले धड़कने लगे और मेशर उसे जिला कर देदिया तोडीसी में अमी मांदर जताना है और कूबी दिगवी दिनार को दुसनंगिले इस्तमाल करना है आमे दियावा पदका इस्तमाल सहीत डंसे नियास से इस्तमाल करना है लपड़ी नमक्क कोड़गा पट्टा पोरुपईं पधवी नीदिकर 20 और किस प्रकार अमें दियावा पद का डंक्से इस्तमाल करें अधले इरूदु सेल पटवेंटिये विदत्तिल सेल पट्टाल तान कनक कोड़गा पटी उस तान में बैट करके जब हम डंक से कार्य करेंगे तब सही डंक से हम निप्टा पाएंगे एक संडे क्लास का क्या टीचर हो बच्चों के लिए जो सेवखाई निप्टा ना है उसे डंक से निप्टा इए मैं भी एक टीचर बनूँगा कई सालसे मैं टीचर रह चुकी हो अपटी सोली सलर इरपार गए ऐसे कुछ लोग कहते हैं लेकिन अब्यास को डंक से तयार करके बच्चों को नहीं सिखाते हैं बच्चों के लिए प्रार्तना तक नहीं करते हैं और बच्चों को सही रास्ते पर अगवाई ने करतें और खाड़ा में तीर करतें बोल शिर्वर वुलित चेवार अपने कर्तविये को निबाने के डंग से बच्चों की सेवकाई निबाते हैं और वहां आकर के बैटने के बाद देखतें कि आज क्या सिकाना है इदु उंगल करते हैं योजना बनाया है अपने उस काम करने के लिए तयारी किया है और जिन जिनको सुनाना है क्या आप उनके लिए दंग से सुनाया है क्या आपने सेवकाई में प्रतम होकर कारिये निबटाया है सब के लिए पद और जिम्मेदरी चाहिए लेकिन कई सारे काम ने निप्टाते हैं परमेश्वर लेखा लेने आएगा तेरे हाथों में साउपी हुई दिनार के लिए यह तो जवाब दे तेरे हाथों में क्या संडे क्लास का एक जिम्मेदरी दिया है साल की सुरुत में पच्चास बच्चे थे लेकिन साल की अंत में सव में बदलना है और सिख्षकों की संक्या बढ़ना है अगर जवानों की सेवकाई की जिम्मेदरी हो तो जवान की संक्या बढ़ना है आत्मी के जीवन में उजलना है कॉन्सी भी सेवकाई क्यों नहों और संसार के जिमेदारी भी क्यों नहों क्योंकि परभानेश्वर हिसाप मांगता है एक वेलाट किसी को बहतरिन गीत गाने का परमेशर ने अनुगरे दिया है तो गाईए परमेशर के लिए गाईए परमेशर के जन आप किसी कछेरी में जाकर मत गाना और देन के लिए पैसे मांग करके नहीं गाना परमेशर ने मुफ्त अनुगरे प्रदान किया है परमेशर आपको आशिशित करेगा प्रानों को मोलने का अनुगर कैप परमेशर ने दिया है अब को आपके प्रकार नहीं दिया गया इसले आप प्रानों को जाक करके मोलने जिए सबी लग प्रार्तन करना चांते लेकिन कुछ जनों को प्रार्तन के जरीये उत्तम उत्तमा नुगरे प्राप्त होता है इसलिए पर मेसर आप से ज़्यादा पिक्षा करता है तुम बहुतों के लिए प्रार्तन कीचे अगर किसी का गलती को आप देखते हो सेम यावेत ने जिस प्रकार के उस प्रकार आप उसे डाप दीजिये परंतों काम के समान मत बताईए उनमें आ यरुपो गज़तों ना किसी भी काम क्यों नहों इमानदार निवाए आप उसकी इस्तमाल कीजिये अगर जरने से आप पानी ने निकलेंगे तो बिगड जाएगा अगर आप जरने से निकालते जाओगे तो और भी निकलते रहेगा और कुछी लोगों को आर्गनेस करने का अनुगरे होता है अगर इसी जिम्मेदर आपके लिए सोब दिये जाएए खुशलता से निभाईएएए अगर कास परमेशर आपको उसके लिए निक्त किया होगा और किसी किसी का अंदर टहलू काम करने का अनुगरे दिया होगा यह भी एक बहुत बड़ी धिनार है अब टहलू के काम बैतरीन तरीके से करना है क्या कलिसिय का साफ सुत्रा रखना है क्या चटाई बिचाना है क्या मैने में एक बार जाला वगरा निकाल कर साफ सुत्रा करना है और जिनके अंदर सेवा निभाने का काम है वे इन कामों में शामिल हो जाएं अलेलुया अलेलुया उडे वाली बर्गल अल्ला सब ये नीटा वच्छ का उद भी शेयन और जवान लोग के कलिस्या को साफ सुत्रा रखने में मददकार बनना है कम से कम आयने में एक बार अल्ला ओटन आड़िकिन आँ जाल दूल सब हटाना है और ट्यूब लाइट पंके के पंग का गंदगी सब आठाना है और किड़की के तार, खिड़की और आइना सब साफ करना है और कुर्सियों को बैतरिन तरीके से साफ करना है कलीसिया को साथ सुत्रा रखने के मामले में आपको दिया हुआ सोबागियता या तो पास्टर के वागन हो, अर्थात साइकिल हो या गाड़ी हो उसे अब साफ सफाई कीजिए उनके चपल जूता का साफ सफाई कीजिए और ऐसा करने पर बविश्य में तुम्हें बहुत लाप धायक होगा लेलुया और लडिकियों से बिन्तिये की आप सेविका के लिए मददकार बनिये ऐसा करना आप ना उनके लिए करते बल्की परमेशर के लिए करते है जब दिन आया ता परमेशर ने उसे सिरोमनी बनाया देशत के तलय बना हरंदा और उसे देश का नेता बना दिया परिया तिर्ग दर्शी आयरंदा भोद बड़ा बोश्य गत्ता बना दिया परिया न्याया दिवदी आहरंदा परमेशने नियाई दीश बना दिया और याजके तोर से भी काम किया और उसके प्रती परमेशर का मनुशे कहला गया है पाच पद उसे दी गईती एक चोटा सा लड़का होकर कलीसिया में खेल रहा था और कलीसिया का दर्वाजा खोलता था बंद किया करता था और दिया जलाकर दिया भुज़ाता था लेकिन पाच उन्चे पदों को परमेशर ने प्रधान किया उस देश का प्रधान वहीता याen राजा और नाट नाटक नियायादी ब्दिया वंदा उस देश का नियाई दीश भी वही बना यहने सुप्रीम कोड का वरिस्ट नेदिश और याजक भी वही बना यहने याजक के तमाम काम यहने बली चड़ाने का काम निप्टा था और बहुत बड़ा बोश्यकत था यहला तुक मेल इवन देव मनश्य और इन सबसे बढ़ कर मानो यह परमेशर का इनसान था अलेलूया पार्णी विड़ा इन आविया मनु कुलियर उन्दध और टहलू काम करने की आत्मा उसके अंदर समाई गई थी उस दिन येली के बच्चे सब मूर्चित थे उनके बीच में उनके मध्य में उसी गर में इसकी पालन पोश्चन हुई परन्तो अपने कामं को डंक से निप्टाते रहा और जो बालक तोडिसी में इमांदार निप्टाया और वो उस देश का नायक बन गया लेलूया तोडिसी में यदि तो इमांदारी रहेगा तोपर मेसा तुझे बहुत के लिए हगदा अधिकारी बनाएगा जो कोई आत्मा के वर्दानों को पाया है वे उसकी इस्तमाल कीजिये सहा गये कि सेवकाई के प्रती वर्दान रोमरी पंडररंड आर मुधल 8 पलविदमान उलियंगलं चे कूडिया वर्रणगल चोल्लबत रिखे रोमियों की पत्रि 12 अतियाई में कहीं प्रकार के सेवकाई की प्रती लिखा है नच्कोरंदियों की 12 अतियाई 7 से 10 ततक प् Cute ऍप्रकार की विशे लिखा है इन में से जो भी अगर आपके पासो हो आप उसे इस्तमाल कीजिए हर मेशर आपको आशिशित करेगा अकीर मार्क सुविसेशं पदिमून राम अधिगारं मार्क रचिसु समाचर का तेरा वत्ती आई 54 गो मुपत्ती आईंद चाउंतिस पैंतिस ओर मनुषन तन वीट्टै विट्टु पुरदेसुद्टु को प्रयानम पोगयिल पोगय एत्तनीकम पोदु तन उलियकार अरुका अधिकारं कोड़ुद्थु अवनवनको तंथन वेलेययों नियमित्थु विलित्तिरुकों बटिक्कु कावल काक्करवनको करप्पिब्बान अपटिये नीगलों विलित्तिरुँगे एनननिल वीट्टजमान चायंगालत्तिलो नडुरात्तिरीलो सेवलकोवनेरत्तिलो कालैलो एप्पड़ द वर्वानेंडरु नीगल अरीरहे पसिंगे निग Nadia Janотum अवन वंथ उगलें तूंगु करवर्गलागे कन्टपडियाध पटिक् 때도 विलित्तिरुगे नानुगलों के चुल्लु करथय इलार uniform चुल्लु करें विलित्तिरुँगें यंदार हलललोया पसिंगे जागते रहो पसिंगे और द्वारपाल की इमानदारी के विशे लिखा है एक गर का स्वामी जब परदेश गया तब उसने अपने सारा सेवक को दास को बुला कर उनके लिए जिमेदारी सौपा उनमें से किसी को द्वारपाल के रुप में निउक्ठ कर दिया और कहा कि तुम्हें जागते रहना है क्योंकि दारोगा का काम उने सौपा गया दारोगा के इमानदारी के विशे यहां पर कहा गया है स्वामी अच्छानक आएगा वो बताकर ने आएगा उसके आते समय तु सोते हुए पाना ने चाहिए क्योंकि तुझे दौरपाल का काम सौपा गया है इसले तु जागते रहना है और परिनाम के विशे में इमानदारी जताना है बाटने का विशे में इमानदारी निभाना है इस्तमाल करने के विशे में इमानदारी निभाना है और रखवाली करने का विशे में इमानदारी निवाना है संग शेप में कुछ बातों को बतलाना चाहता हूँ हम सभी रखवाले है आज हमारे देश में एक ऐसा शब्द है चावकी दार एक प्रसिद्ध शब्द है कि चावकी दार कहने वाले चाहे करे या ना करे परंतो हम इमानदारी निवा ना है हम सब के बास परमेशर ने ऐसा काम सोपो है कि हम रखवाली करे एक पती का स्थिती में पत्नी की रखवाली करने का जिमेदारी और माता पिता अपने दशा में पच्चोंकी रख्वाली करने का जिमेदारी पर्मेशर का दियावा वस्तोंको पर्मेशर की दीवी बलाईयोंको पर्मेशर का दीवी दन्न वस्तोंका रख्वाली करने का जिमेदारी परमेशर का दिया हुआ कामों को कर्मों को जिम्मेदारी का रखवाली करने का जिम्मेदारी और हमारे निल्चे काम करने वालों का जिम्मेदारी रखवाली हमी है और विस्वासियों का रखवाला है सेवक मात्र नहीं परमेशर का दिर्ष्टी में हम अमारे सभी पडोसी रिस्तदारों के लिए रखवाले हैं परमेशर ने काइन से पुछा है काइन तेरे बाई कहां सब्सक्राइब उसने पूछा, क्या प्रवू, मैं अपने बाई का रकवाला हूँ? वो बिना समझे पूछ लिया नहीं, तू बड़ा बाई, अपना चोटे बाई का रकवाला तू ही है अलेलुया पर मैं शवर ऐसा एक अनुबूती हमसे अपेक्शा करता है कि इस जुण्ड की रक्षा आम कैसे करें और मैंने एक सुचन पत्रे में कहीं सारे बात बताया क्या आम किसी के साथ बंदुक लेकर उनके साथ साथ तोड़ी चल सकते नहीं परमेशर इसका विसे ने कहता है परमेशर के और प्रार्तन के समय परमेशर स्वर्ग दूद को बेच कर उनकी रक्षा करेगा यदी परमेशर शहर का रखवाली ना करे तो दारों का जागते रहना व्यर्त है परमेशर ही रखवाली करता है पच्ची पोले इरसुले बिन मिला आदर रवाई रुपे नंट सुनना और प्रभ ने कहा कि उड़कर रक्षा करने वाले उपाप के नाई इसरे इरसलेम की रक्षा करूँगा अलेलुया और युद्तम अंद विट्टा दें डाल अधुद्ध तन गया तो अमारे देश के उड़ान उड़ती रहती है और सीमा तोड़कर विदेश के विमान उड़ान ना आते वे रोकने के काम में जुडते है अधुद्धान परंदगाकर बच्ची गई और यही है उड़कर रक्षा करने वाले पक्षी और इसी प्रकार छिडियाओं से आप उत्तम हैं। तोई भी तुम पर हानी नहीं पोंचा सकते। तेरे किलाफ जो भी हत्तियार बनाए जाए सफल नहीं होगे। तेरे किलाफ जो एक रास्ते से आएगा, चार रास्ते, सात रास्ते में बटक जाएगा। और इस प्रकार बहतरिन प्रतिकियां हैं, पर मेशर वो है जो अमारी रक्षा करता है। इसलिए वो चाहता है कि हम उनके लिए प्रार्त न करें। आपके जिम्मेदरी में क्या क्या बातें शामिल हैं। पत्नी, बच्चे, आपके निचे काम करने वाले, आपसे मार्गदर्शन किये जाने वाले, इन सब के जिम्मेदारी आप है, और नाम ले लेकर स्तुति करना है, पौल उस बार बार कहते हैं, मैं तुमारे लिए स्तुति सदा करते रहता हूं, मैं सोचता हूं, कि बहुत सारों के लिए वर्नन तौर से प्रार्थना ने कर सकते, और उसके सिवा, जितने का नाम हम जानते हैं, उनके नाम लेकर उनके ले स्तुति कहना है, अगर अम किसी का नाम नहीं जानते तो उनकी चहरा को सामने लाकर उनके लिए स्तुति कहे ना है अईसा करने का मतलब है उस वेक्ति को परमेशर के चर्नों में समरन करना और हमारे निच्छे जितने भी है उनके लिए जिम्मेदारी लेने का नवो में हम सिखना है मैं अमेशा संडे ग्लास के टीचर्स के कहता हूँ मान लीजिये आपके हाथ में दस बच्चे है तो एक लिफाफा में उन दस बच्चे के नाम लिख लीजिये और उस काड को आप जहां पर सांस्त्र पढ़ते हैं उस सांस्त्र में रख लीजिये और प्रति दिन जब आप बाइबल कोलेंगे तो वो काड आपके सामने आएगा अगर आप एक साल बच्चों के लिए प्रार्तन करेंगे तो जरूर आपने एक साल तक बच्चों की कड़ी रक्षा प्रदान किया है और उन बच्चों के लिए बाउशे काल का आशिश का भी कारन बनेगा शायद अगला साल और कोई बच्चे तुमारे पास आ सकते हैं ये नाखेवल मात्र संडेग्लास के टीचर के लिए यंदा पुरुपगल इरुन दालम बलकी कोई भी जिम्मेदारी क्यों न हो आप अपने निच्चे रहने वालों के लिए प्रार्तना करते रहो हमारे गल्ली का द्वारपाल हमी है मेरे सुरुवात की आत्मिक जीवन में यहने सेवकाई में प्रवेस करनी से पहले अर दिन रात को सोनी से पहले हमारे गल्ली में जितने भी गर हो उतने गर के सब वेक्ति के नाम लेकर प्रार्तना करके सोने जाता था अर तोड़े दिन जब इस प्रकार में प्रार्तना कर रहा था तब परमेशर ने मुझे एक दर्शन दिखाया की एक भयानक दुष्टातमा अमारे गली में प्रवेश करना का कोशिश परता लेकिन एक हाथ उसे तमाते रहा जब मैंने देखा देखने पर अध्यांद आनन्दीत हो गया कि ये दुस्टा आत्मा वहां कार्य ना करते हुए परमेशर के हाथ ने उसे रोग दिया अधरकाह जबिके कार्थर यंन्न इत्तरिंद गोंडर इसके लिए प्रारतन करने के लेए परमेशर ने मुझे चुना रखाता अनने के इपड़िपटवेद आरीवो इपड़िपटवाओ अभीशेगत ने वल्लमययों अनक इल्ले और उन दिनों में परमेशर का प्रती, उसके सामर्ति की प्रती में नहीं जानता था एक सुरुवात की दशा थी और उस नम्र प्रार्तनाओं को परमेशर ने सिविकारा लेकिन आस तो आपके लिए बहुत सारे प्रार्तना का अन्नुबव है आप अपने घली का द्वार पाल है आप अपने शेर का रखवाले बने इस जमाने में पहरू की अवशक्ता है रात की समय पर दोनों हाथों को फइल आखर परमेशर के उपस्त में होकर प्रार्तना करने व retaining वेक्तियों की अवशक्ता है रात की समय पर पहरू बनकर प्रार्तन करने वाले वेक्तियों की कोज में परमेशर लगे रहता है ऐसे प्रार्तन वीर के जर्ये परमेशर बड़े बड़े काम करेगा येस सुमसी को इस जगत पर लाना परमेशर का स्पष्ट योज नाती लेकिन इस विशे के लिए प्रार्तना करने के लिए एक जिमियोन को परमेसर ने चुन लिया और चाओ रसी उमर की रहने वाली हन्ना को चुन लिया था और वे सामर्त के साथ प्रार्तना में जुटे ते लिए मेशिया आणा है मेशिया आणा है और इसी प्रकार उनने मेस से आको पाया और इसी प्रकार इन अंतिम दिनों में तेश के आगमन से पहले एक आत्मिक पुनर्थान होना है कलीसिया सारे सुरुआत की कलीसा के समान जाँना है तेश में लोग जुंड जुंड बनकर उदार पाना है और इसले पर्मेशर की ओर ध्वार पाल में खटे होने किले वेक्ति होंगे अवशकता है पर्मेशर तुम में से जिन-जिनको चुन्द गरा ऐहो अजिन-जिनों को प्रार्तन का नुगर प्रतांगी आहो इस दोपर की समय एक निर्नै लिजिए कि मैं अपना देश के लिए प्रवेश दौर में उपस्तित हूंगा परमेशर का सेव काई के लिए प्रवेश दौर में हूंगा जब हम प्रार्त न करेंगे तब परमेशर कार ये करेगा आज हम प्रार्त न करने जा रहे हैं गिर्प्यां करके सबी लोग कड़े हो जाएं और बाई बक्ति की साथ कड़े हो जाएं और आंके बंद कर लें और जड़ासा दूप तो है लेकिन ये समय महतपूर्न समय है परमेशर के जनों कराई से आंके बंद करे प्रभक्यों पसित में कड़े हो क्योंकि इमानदार वेक्तियों की तलाश में परमेशर है और उसके साथ कड़े होने वाले और बुलाएंगे वे चुने हुए है और इमानदार है बुलाया जाना, छुनाया जाना और वफादारी ये तीनों अगर बरावबर हो तो मेमने के साथ अमारी उपस्तित हो सकती है जरासा, अमारा सुना हुआ संदेश को आप स्मरन कीजिए मुह कोल कर ये हवासे बात कीजिए फल देने का विशे में कहां पर रुखावट है क्या परमेशर को देने, योगियए, आधर को देते हो क्या धन्यवास तुती देते है क्या विश्वास निकलता है कानी के तुलिल करेक्टार करेंगे तो अधूरा कीस मामले में है और किस विशे में परमेशर आपको मैसस दिलाया इसी वक्त निरने लेजे कि मैं मरमत कर लूँगा यह आप निरने लेंगे तो परमेशर अनुगरे प्रदान करेगा और बाटने का विशे में अमारी दशा कहा है क्या कहीना कई आपने पक्षपाद किया है क्रिप्या करके परमेशर के सामने कबूल कर लीजे मरना अलो यनि यह बढ़ी शेह माड़े आँझे को अ कभियाय सना करूनगा प्रहबो किसी को मैं ठगूगा नहीं आलमोहं बात्त चेहह माड़े जह मुखिण को शेहर दे के नहीं करूगा प्रभू, चापलूसी की आदार पर मैं किसी के साथ ने निप्ठाऊंगा बांट कर देना अपने बच्चों के साथ हमारे आधिन रहने वालों के साथ अगर कमी गटी हो तो तुरंद कबूल कर लिए शिरुपुल ये बोल नम्माई ताल्त वेंडों बच्चे के समान अपने आपको दीन कर लीचे अपने दिये वे दिनार को आप डग रखे हो क्या मनुष्य के डर के कारण आपने बंद रखे हो मनुष्यक से डर ने से फंदामिय में लागा देगी परंतो इश्वरिय डर अमर ले जीवन का सोता है परंतो मनुष्यक के प्रती सारा डर दूर चाहे परंतो परमेशर के प्रती डर अमें बर्द देवे परमेशर जोबिया में दियाह उसकी इस्तमाल करें पर मेसर आपके अंदर देश का प्रती बोझ को दे रहा है सबेगळीन ड़ुपदल लोकान दरीषत अंदर गरारा कलिस्या की जाग्रन का विछे किया पर मेसर ने आपको जाकुर्ती दिया है और पर मेसर के चरनों में बैटे रहना है रात की समय पर तुमारे हातों फैराहि रहे ना है पहरुए तुमारी दोनी रात की समय पर गुणजे रात दिन बिनासोते इस्रेल का रक्ष करने वादा रात की समय तुमसे प्रार्तन की अपेक्षा करता है अपपे से कितने जन इस प्रार्तन के लिए अपको शमाक इन्टेची में ट७ी दुट अले chronik इसे कहने वाले अपने हात्तों को उठा अकर प्रार्तन कीजरे मैं प्रवेस द्वार में कड़े होकर परिवारों के लिए प्रार्त ना करूंगा अलेलुया अप जब अपने हाथ उठा कर प्रार्त ना करूंगा उत्रपड़ मटि अडियान जबी के विर्म बोड़ें आपके पर परमेशर के करना उंडेल दे जाने के लिए गुलाम में प्राव्त न करूंगा तुथि दन्यवात कीजिए तुथि कारं पीए है तुथि करनेल लगिए जत्तत dang Wamku Libat पुदिया अनुगरेको थालंदुगे पीनारोंको उठ्थुमया उन्डेल रेप्ड़ों अपने प्रजाके दिल में नया साम्नेल के जीस मक्सदीने चुनलिया अंट वर्थान इनके अंदर कारिये के अंदर वल्लमय वर्गलुकुल वलिपड़ों अमत इनके अंदर प्रकट हो दरिशन अंगले को टुपी रागे दर्शन आंको दीजिये अंट बारतिना नरोप विरागे रोजसे बर दीजिये राथालंगले यडुपी वड़ुवी रागे राथके समय पर इने जगाईए राथालंगले नरोप विरागे राथके समय पर इने जगाईए अपने बच्चांपर मुहर लगाईए इनके द्वार शामर्त बर प्राथके समय पर इने जगाईए इसले तन्यवा समर्त को उड़ेल दे प्रवो आरके अनुगरे को उड़ेल दीजिये ये प्रजा ताकी प्रवेस द्वार ने करेंगो आपके इच्छा को निभाईए रूरी आलेलूया अर्विशे में इमानदार इजटाए इमानदार होकर फलवंत के मामले में इमानदार होकर इस्तमाल करने का विशे में इमानदार होकर स्वामी तु जल्दी आ रहा है तुझे बाचान कावे हमारे लेखे अम तूझ पर सबना है अमारे जिम्मेदारी को में इमानदार से निभाना है लगातार अच्चे समझा में प्रदान कीजिए आशिशित कीजिए येशु के नाम से पिता आमें कर देखा इसाचे समय पर वाट तरह आप में दियावा वचन के लिए देवा देगी जुटा कर देवा देंगे अच्छे वचन आमने सुनां अपर रभु को धन्यवा देना है अलेलूया अलेलूया वाई तरह स्थरह लेए अधिकल परिगर वचन का पालन के अधिकल पढ़िगो आप का पालन करें तो अपर अभी शेक उडेलने वाला है तरफ देश्य को लिए दुनिया दन्यवां तीजिए इस कंवेंशन में इस सब्सक्राइब अपने आवाज उटाएं इस माइधान पर आ है अगिन आवाज नहीं आवाज नहीं अजन्यला अग्धरा है अपने जन्यवा सब्सक्राइब चीक माइधार्व ए थेसी तेश्य कपराता है अग्रोल्डब उरेख आवाज थेमिए नहीं इस सप्सक्राइब सिरत हैं पर आप सीदार है आपने ख्ल आ लोन्यवाश जाह नहीं फ्रेंच आजरा ओले आश मुण्य पेड्या का म हम रातरा के प्रेंगी नहीं जो मने के लोग पालो पिता है हमारे प्यारे सुर्गी पिता इंद अशू ननल भीवले लो उम्हडे वासन हो अदीमाके करेकrop देवन उद पिती है इस अच्छे मोखे पर आप के वच्छन को द्यां करने के क्लिश्च्णा अमे मिद खियाblock और किसे क्लेवन इम आar अशें करना चाहते और किसके साथ कार्या करना चाहते उन कामों को लगांतार करते रहिए यह प्रभू इस सुभई की समय पर भी पिता हुआ हम से बात किया विश्वास करता हुआ कि आप सब के दिलों में बात किया है प्रभू मात्र अम ना केवल सुने बल्के आग्याकारी बने अमेन अप उम्मिड़ यह सत्थिंगले केट नटकुम बोद उन्डाहिन आशिर वदंगला नंग निरप पड़ उदवी चेंगे आप सच्छाई का पालन करते समय उसके प्रती मिलने वाले साब आशिशम में प्र वह यहां पर रहने के दौरान व्यत्त बातों की चर्चन हेँ बल्कि आपके वच्छें की मनन करने कले रह किसी को सायता कीजिए नाटकलीलू लोगोट अप्रम की लाट नाटकलील lira करन में को आशिशन कीजिए बचे होने नाम की महिए स्थांन पर होने के बिल्स 어쨌든 लोड़ एकष्यू के नाम से पिता, आमें! नातुमावे कतर इस्तोतं इता, इत की आमें! आमें आतुमावे कतर इस्तोतं, प्रशुत नामत इस्तोतं, आवें! आलेलुया!! Alleluya!! भी संगध रून के का थृतिते हैं,